आप भी अब Winter में अपनी स्किन को अच्छा रखना चाहते हैं, आपकी स्किन ड्राई ना दिखे बल्कि सॉफ्ट अच्छी बनी रहे। मोस्टली Winter में हमारे स्किन ड्राई हो जाते हैं, लेकिन कारण क्या है? कारण बहुत सारे हो सकते हैं। सबसे पहला कारण ये है कि आप ठंडी में अपने चेहरे को गर्म पानी से ना धोएं। पानी से धोएं बट बिल्कुल हल्का गुनगुना, बिल्कुल नॉर्मल पानी से आप अपने चेहरे को धोएं। गर्म पानी से तो बिल्कुल भी ना धोएं अपने चेहरे को। इससे क्या होगा, जब भी आप अपने चेहरे को गर्म पानी से धोएंगे आपके चेहरे की पूरी नमी छिन जाएगी और आपकी चेहरे खिंची खिंची ड्राई सी होने लगेगी। तो आप गर्म पानी से ना धोकर नॉर्मल गुनगुने पानी से ही अपने चेहरे को धोएं Winter में भी। दूसरा टिप्स, आप ऑलिव ऑयल यानी जैतून तेल, आमंड ऑयल यानी बादाम का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने फेस पे अप्लाई कर लें। उसके साथ आप एलोवेरा जेल को मिक्स करके अपने चेहरे पे लगा लें, कुछ देर तक रहने दें ऐसे, फिर पंद्रह मिनट बाद अपने चेहरे को धो लें या रात में भी आप इसे लगाकर सो सकते हैं। इससे क्या होगा, आपकी स्किन में नमी बनी रहेगी। आप एलोवेरा जेल ऑप्शनल है, मिक्स करके लगा सकते हैं या फिर ऐसे ही आप तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, बादाम तेल या जैतून का तेल अपने चेहरे पे ऐसे ही लगा सकते हैं। मसाज करते हुए अच्छे तरीके से लगा लें, रात में लगा के ऐसे ही सो जाएं या दोपहर में या दिन में जब भी आप नहाने जाएँ उससे पहले लगा लें और चेहरे को पंद्रह मिनट बाद अपने चेहरे को धो लें। इससे क्या होगा, आपके चेहरे में नमी बनी रहेगी। आपके चेहरे में अगर नमी खो चुकी है तो वापस वो नमी आएगी, बट इस प्रोसेस को आपको कुछ दिन तक करना होगा। अगर आपके चेहरे बहुत ज़्यादा ड्राई होने लगी है तो इस प्रोसेस को डेली करना होगा, डेली आप इसे फॉलो करें। तीसरा टिप्स, आप मॉइस्चराइज़र का यूज़ करें अच्छे तरीके से। अगर आपकी स्किन ड्राई हो रखी है तो, और मॉइस्चराइज़र का चुनाव भी आपके स्किन के हिसाब से करें। आपकी स्किन कैसी है, ड्राई है, सेंसिटिव है, बहुत ज़्यादा ड्राई है, नॉर्मल है, उसके हिसाब से मॉइस्चराइज़र का चुनाव करें, फिर अपने फेस पे अप्लाई करें ताकि आपकी स्किन में वो नमी बनी रहे, मॉइस्चराइज रहे आपकी skin. Fourth and last tips, आपको अपना डाइट सही रखना है, यानी हेल्दी डाइट लेना है। डाइट का भी काफ़ी असर होता है आपकी स्किन पे। अगर आप डाइट सही रखेंगे तो आपकी स्किन भी अच्छी होगी, ड्राई नहीं होगी या अच्छी बनी रहेगी। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले ओमेगा थ्री फैटी एसिड अपनी डाइट में शामिल करना है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड कहाँ से मिलेगा? नट्स से आप ले सकते हैं, चिया सीड से आप ले सकते हैं, फ्लैक्स सीड से ले सकते हैं यानी अलसी के बीज से आप ले सकते हैं, अखरोट वॉलनट से ले सकते हैं, राजमा किडनी बीन्स जिसे बोलते हैं उससे आप ले सकते हैं। साथ ही साथ आपको बादाम भी लेना है, बादाम में विटामिन ई मौजूद होता है, साथ ही साथ एंटीऑक्सीडेंट प्रेजेंट होता है जो आपकी स्किन को अच्छा बनाए रखता है, मॉइस्चराइज रखता है और साथ ही साथ ड्राई स्किन की जो प्रॉब्लम है उसे दूर करता है। तो अपने डाइट को सही तरीके से फॉलो करें। कैरेट यानी गाजर, स्पिनच, इसे भी अपने डाइट में शामिल करें। गाजर यानी कैरेट तो सर्दियों में काफ़ी अच्छा होता है, खाना भी चाहिए, गाजर का हलवा खाए या फिर ऐसे आप सब्जी बनाकर खाएं, ऐसे भी आप खा सकते हैं सैलड के रूप में। ये फाइबर रिच भी होता है, आपके हेल्थ को भी अच्छा रखेगा, साथ ही साथ आपकी स्किन को भी अच्छा रखेगा। तो हेल्दी डाइट भी फॉलो करना बहुत ज़रूरी है अच्छे स्किन के लिए, तो हेल्दी डाइट भी बहुत इंपॉर्टेंट है।